तो ये है डे थ्री का official game play number two, matches number two. हमेशा की तरह हम लोग यहाँ पे उतर रहे हैं लोक टर्मिनल एंड उतरते उतरते मैं कुछ बेसिक यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो कर रहा हूँ, जो कि है अपने इनेमीज़ को देखना कि वो कहाँ कहाँ उतर रहे हैं। तो देखो गाइज, डाइव को मैंने फुल यहाँ पे स्पीड में रखा है और थर्ड आई से देख रहा हूँ मैं बंदे कहाँ हैं नहीं है, ठीक है। यहाँ पे फाइनली हम लोग उतर गए हुए हैं एक जगह पे एंड उतरते ही सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम लोग चालू किए गन लूटना। जैसे ही हम लोग गन लूटना स्टार्ट किए तो हम लोग का प्लेयर्स यहाँ पे बोलने लगा और देखो यहाँ पे मैंने मार्क भी कर दिया, क्योंकि जब आप मार्क करते हो ना तो ईजी हो जाता है आपके टीममेट्स के लिए गन ढूंढना, ठीक है, या फिर स्मोक ग्रेनेड मेडिकेट वगैरह ढूंढना, ठीक है, समझ रहे हो ना आप लोग। तो देखो दो गन मेरे कंप्लीट है एंड कोशिश करो कि जो गन आपको मिला है ना उसी में आप मार सको एनिमी को। मान के चलो ड्रॉप क्लास हो गया है तो अगर आप लोग टेम्पेस्ट में माहिर हो, मतलब टेम्पेस्ट से आप किसी भी बंदे को मार सकते हो, लेकिन उतरते ही आपको टेम्पेस्ट नहीं मिला, मिल गया ट्राइडेंट, तब आप क्या करोगे। इसलिए गाइस हर एक गन का प्रैक्टिस करो, दो दो मिनट पाँच पाँच मिनट ट्रेनिंग में हो जाए, ठीक है। एंड ट्रेनिंग पे डेडिकेटेड वीडियो आनी है मेरी चैनल पे, तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर रखो, घंटी को ऑल पे सेट करके रखो। एंड आप लोग भी मेरे को बता सकते हो कि मैं कैसे मतलब आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ये सब गेम प्लेस के थ्रू, आपको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो ताकि मैं इस चीज़ को और भी अच्छा करूँ, ठीक है। एंड हमेशा की तरह यहाँ पे क्रेट रहता था लेकिन अभी क्रेट नहीं है, तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान में रख सकते हो। तभी गाइज हम लोग का एक प्लेयर बोलता है कि भाई यहाँ पे इनेमीज़ है, हम लोग यहाँ पे इनेमीज़ के साथ फाइट कर रहे हैं। तो ओपन में मेरे को एक बंदा दिखता है तो मैं फायरिंग वायरिंग करने लगता हूँ। तभी गाइज हम लोग का एक प्लेयर क्या करता है ना, एक प्लेयर एकदम अंदर घुस जाता है और यहाँ पे घुसने के साथ साथ वन बी वन लेने लगता है। वन बी वन में वो बंदा अपना मतलब जो प्लेयर है वो इनेमी के एक प्लेयर को डाउन कर देता है। तभी गाइज हम लोग के आईजल का कॉल आता है कि सब आओ रश कर दो उस पर। तो गाइस देखो मैं बाइक लेके एकदम अंदर घुस जाता हूँ और दो प्लेयर ऑलरेडी नॉक पड़े हुए रहते हैं एंड तीसरा प्लेयर को मार करके हमने कर दिया उनके स्क्वाड को पूरा वाइप आउट। शायद वो तीन बंदे के साथ खेल रहे थे। तो देखो गाइस ईजिली हमने उन्हें मार दिया। एक किल यहाँ पे मेरा हो गया हुआ है और दो किल मेरे फ्रेंड का है, मतलब टोटल तीन किल हम लोग को स्टार्टिंग में ही मिल गए हुए थे। एंड गाइस क्या होता है आगे आप लोग को तो पता चल ही जाएगा। तो देखो गाइस हम लोग यहाँ पे लूट वूट कंप्लीट कर लिए और हम लोग यहाँ पे चलते हैं गाइस रोटेशन काटने, ठीक है। एंड देखो जब आप यहाँ पे indus game में फाइट करते हो ना तो फाइट मतलब बहुत तुरंत बंदे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो फायरिंग करना चालू हो जाता है दूसरे स्क्वाड में। गाइस हम लोग ज़्यादा लेट भी नहीं किए, तभी यहाँ पे दूसरा स्क्वाड हम लोग पे फायरिंग करने लगता है। हम लोग रहते हैं ओपन में तो हम लोग यहाँ पे फाइट वाइट करने लगते हैं। देखो एक बंदा ऊपर चढ़ा हुआ रहता है और ऊपर वाले बंदे को मैंने मारना स्टार्ट किया, तभी यहाँ पे नीचे वाला बंदा क्या करता है, देखो फायरिंग देने लगता है और इसी में हमारा एक प्लेयर डाउन हो जाता है। तो मैं उसको रिवाइव देने लगता हूँ, तभी वो क्या करता है ना, सामने की स्क्वाड रश करने आ जाती है। देखो गाइस मैं आपको सिंपली दिखाता हूँ, देखो ये रश कर रहा है, एक बंदा इधर से आया और एक बंदा पीछे से आया और एक बंदा जो ऊपर चढ़ा हुआ है ना वो ऊपर वाला हम लोग को मार रहा है। तो हम लोग अपने प्लेयर को कवर नहीं दे पा रहे हैं और हम लोग का एक प्लेयर डाउन हो गया हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो ना, और मैं उसको देख भी नहीं पा रहा हूँ जो ऊपर चढ़ा हुआ है ताकि मैं उसको मारूँ। तभी मैं यहाँ पे ग्रेनेड फेंक देता हूँ ताकि उन लोगों को थोड़ा सा रिलीफ हो। और देखो सामने के हमारे जो दो प्लेयर थे ना वो दोनों नॉक पड़ गए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो एक प्लेयर आया, लेकिन मैं यहाँ पे हम लोग का एजल का कॉल था कि निकलो निकलो। एंड मेरे पास ज़्यादा स्मोक भी नहीं था तो मैं एक स्मोक फेंक के निकलने लगता हूँ। तभी हमारा एक प्लेयर डाउन हो जाता है। हम लोग के पास मेडिकेट भी नहीं था। एंड देखो गाइज हम लोग यहाँ पे तीन प्लेयर को खो देते हैं। हम लोग का कितना अच्छा मैच जा रहा था, शुरू में हमने तीन किल किया, लेकिन बीच में हमें एनिमीज़ मिल गए, ठीक है। और हम लोग को अच्छा कवर भी नहीं था, उनके पास कवर था, तो हम लोग का तीन प्लेयर यहाँ पे मर जाता है। एंड देखो अभी भी ग्यारह टीम्स बाकी है, तो क्या मैं इसको top two, top three, top five में ले जा पाऊँगा कि नहीं, वो तो आपको आगे देखने को मिल ही जाएगा। तो देखो गाइस जब मैं रोटेशन काट रहा था ना, तभी यहाँ पे मैं जाता हूँ गुरुकुल की तरफ। एंड गुरुकुल की तरफ जाते वक्त देखो क्या सीन होगा, मैं ईजिली जा रहा हूँ। देखो जब आप अकेले बचो ना तो ट्राई करना आप कवर्स में रहो, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं बिल्डिंग्स के तरफ से ले जा रहा हूँ, मैं ओपन एरिया में नहीं हूँ क्योंकि ओपन एरिया में बहुत जल्दी बंदे मरते हैं। तो देखो गाइस मैं बिल्डिंग टू बिल्डिंग जाता हूँ, जाता हूँ, जाता हूँ, तभी मेरे को आगे से एक बाइक दिखता है, एक नहीं दो बाइक दिखता है, और वो लोग शायद मेरे पे फायरिंग भी कर रहे हैं। तो मैं रोटेशन काट लेता हूँ। देखो मैं एकदम वो लेफ्ट से आ रहा था तो मैं एकदम राइट से जा रहा हूँ, देख रहे हो ना, और आगे जोन भी है। तो क्या, क्या मैं जोन से निकल पाऊँगा, क्योंकि मेरे पास मेडिकेट भी नहीं है एंड यहाँ पे रुकना सेफ नहीं है। तो गाइस यहाँ पे देखो मैं मतलब मेडिकेट भी ढूंढ रहा था कि मेरे को एक भी बड़ा मेडिकेट मिल जाए तो मैं काम चला लूँगा जोन में जा करके। तो यहाँ पे देखो जैसे ही जोन आने वाला रहता है ना, मैं एकदम झटपट निकल जाता हूँ। एंड यहाँ पे नेक्स्ट जोन मतलब नेक्स्ट जो सर्कल है वो भी बन जाता है, तो मैं यहाँ पे रुक जाता हूँ, ठीक है। एंड देखता हूँ कि वो बंदा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप लोग भी ऐसा टाइप का कैंप कर सकते हो जहाँ पे सेफ है वहाँ पे रुक सकते हो। एंड देखो इधर से तो जाने आने का रास्ता नहीं है, लेकिन पीछे से एनिमीज आ सकते हैं क्योंकि वो मेरे को देखा था। तो अगर वो आता है तो फिर फाइट हो सकता था मेरा, ठीक है। एंड जैसे ही मैं ये ब्रिज क्रॉस कर रहा था ना, तभी मेरे को दो बाइक रोटेशन काटते हुए दिखती है, तो मैं बैक ले लेता हूँ क्योंकि उन लोग से फाइट करना भैया बेकार है, क्योंकि अभी हैशटैग इलेवन पे हूँ, मैं मरूंगा तो मेरे को पोजीशन पॉइंट भी नहीं मिलेगा।
इसलिए गाइस मैं थोड़ा सा पीछे आ जाता हूँ, जो कि हम ही लोग की हेल्प रहती है, क्योंकि गाइस मेरे को पोजीशन पॉइंट चाहिए था। किल मेरा भी एक था, मतलब टोटल किल तीन है, तो अगर पोजीशन पॉइंट दस बारह मिल जाते तो सही हो जाता, लेकिन दस बारह के लिए हैशटैग टू भी करना पड़ता है। अगर आपको पोजीशन पॉइंट नहीं पता है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। एंड देखो अभी तक मेरे को मेडिकेट नहीं मिली है एंड मेरा थोड़ा सा एचपी मतलब गया हुआ है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ढूंढने लगता हूँ, ठीक है, आपस मतलब जो भी कंपाउंड्स है। एंड ये कंपाउंड्स में कोई लूटेड नहीं रहता है, तो मैं थोड़ा थोड़ा एनिमीज़, देखो आगे एनिमीज़ भी है, ठीक है, तो इसका भी ध्यान रखना है। मैं थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे क्या करता हूँ, लूटने लगता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं जो, जो कंपाउंड है ना, ये सब, ये कंपाउंड लूटने लगता हूँ। तभी मैं यहाँ पे आगे से फायरिंग आता है तो मैं क्या करता हूँ कि रोटेशन काटने लगता हूँ, ठीक है, क्योंकि आगे से भी फायरिंग आ रहा है एंड राइट से भी फायरिंग आ रहा है। तो यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे थोड़ा सा सर्वाइव करने लगता हूँ क्योंकि ये एक अच्छी जगह है, यहाँ पे बंदे आने के चांसेस कम है। अगर आते तो मैं मार भी देता, ऐसा नहीं है कि मेरा गन पावर कम है, गन पावर फायरिंग पावर मेरा बेस्ट है। देखो फिर नेक्स्ट सर्कल आ जाता है, तभी मैं यहाँ पे रोटेशन काटने लगता हूँ। एंड आगे जाते वक्त यहाँ पे मैं नाका पे आ जाता हूँ।
एंड नाका पे क्या सीन होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो
पीछे से जोन आ रहा था तो मेरे को नाका पे होल्ड नहीं करना था, क्योंकि नाका पे भी जोन बन रहा था, मतलब मेरे को सो सेफ जोन में जाना है। और तभी ही गाड़ी आ जाती है, ठीक है, नाका के अंदर से। तो मैं इसको यार, मेरे पीछे था वो गाड़ी, तो देखो मैं इसको एकदम पीछे करने लगता हूँ। मैं आगे था लेकिन वो मेरे से आगे चला जाता है, क्योंकि मैं उसके बाइक पीछे कर देता हूँ एंड मैं इसका पीछा करने लगता हूँ, क्योंकि वो एक ही प्लेयर था। तो मैं सोचता हूँ कि अगर ये उतरेगा तो मैं इसको मार डालूंगा, लेकिन गाइज वो तभी एनिमीज़ में आगे जाके घुस जाता है, ठीक है, मतलब एनिमीज़ के सामने जो फाइट हो रही थी ना, उस फाइट में वो घुस जाता है। तो मैं छोड़ देता हूँ कि भाई अभी भी हम लोग के पास 8 टीम लाइव है, ठीक है, तो अभी माइनस लगेगा, मतलब अभी मैं मरूंगा तो गाइस ज़्यादा पॉइंट नहीं मिलेगा एंड किल्स भी उतने नहीं है। तो क्या करता हूँ कि मैं चला जाता हूँ यहाँ पे देखो त्रिकोण पे, लेकिन क्या सीन होता है ना, त्रिकोण पे ऑलरेडी बंदे रहते हैं एंड जोन यार त्रिकोण के थोड़ा सा एज पे बना हुआ था। तो मैं सोचता कि भाई त्रिकोण पे जाके हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं, लेकिन तभी भाई यहाँ पे इनेमीज़ त्रिकोण पे ही रहते हैं और वो आ जाते हैं और मेरे पे फायरिंग करने लगते हैं। तभी उनका एक प्लेयर आता है मेरे से वन बी वन लेने, तो मैं उसको टपका डालता हूँ, तभी उसका दूसरा प्लेयर आ जाता है, मेरे को काफ़ी डैमेज देता है। और उसके बाद गाइज मैं आता हूँ उसके साथ भी वन बी वन लेने। इसको मैं इतना डैमेज दिया था ना भाई कि ये एक गोली का था, लेकिन तभी इसका दूसरा पार्टनर आ जाता है और मेरे को टपका डालता है। तो देखो गाइज मैं हैशटैग 6 पे मरा और एक किल भी ले लिया, और पहले का 3 किल था तो 4 किल के साथ में हम लोग हैशटैग 6 पे मरे। इससे भी बेटर हो सकता था अगर मैं फाइट नहीं लेता तो हैशटैग 4 3 पे तो पहुंच ही जाता, लेकिन क्या करें, चलो कोई बात नहीं, ये भी वैसे अच्छा था। हैशटैग 11 से मरने से अच्छा है कि हम लोग हैशटैग 6 पे मरे। तो गाइज़ कैसा लगा ये गेम प्ले, कुछ सीखने को मिला कि नहीं कमेंट करके बताना। लाइक नहीं किया तो लाइक करो, सब्सक्राइब।